हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मेरी आशा है आप लोग ठीक होंगे, अच्छे होंगे। मेरे चैनल desi gharelu Gyan में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, मेरे चैनल में आपको देसी चीज़ों के बारे में बताया जाता है, जो आयुर्वेदिक चीज़ें हैं उनके बारे में बताया जाता है। तो दोस्तों, अगर आपको जानकारी पसंद आती है तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और अपने दोस्तों को बताइए कि आप अपना आयुर्वेद से इलाज कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज आप मेरे हाथ में एक पौधा देख रहे होंगे जिसमें कांटे ही कांटे आपको दिख रहे होंगे। तो दोस्तों, ये बेकार सा पौधा आपने अपने ज़िंदगी में देखा ज़रूर होगा एक बार, लेकिन आपको इसके फ़ायदे के बारे में नहीं पता होगा और इसका नाम नहीं पता होगा। और दोस्तों, ये बहुत ही ज़्यादा होता है जहाँ होता है और हमारे कपड़ों में चपक जाता है दोस्तों, हमारे बालों में चपक जाता है। तो आपने अगर जो गांव देहात के लोग हैं वो तो हंड्रेड परसेंट इसको देखे होंगे, लेकिन आपको इसका नाम नहीं पता होगा, आपको इसका काम नहीं पता होगा। तो यही नाम और काम बताने की कोशिश करता हूँ मैं आपको। तो दोस्तों, ये जो पौधा आप देख रहे हैं इसे गोखरू के नाम से जाना जाता है दोस्तों हमारे यहाँ। और ये बहुत ही, आप इतना कह सकते हैं ये हीरे से भी ज़्यादा कीमती है। इससे बहुत ही अनेक बीमारियों का इलाज किया जाता है दोस्तों। तो आप आज आपको मैं आप इसी के बारे में थोड़ी सी जानकारी दूंगा दोस्तों। ये हीरे से ज़्यादा कीमती पौधा होता है। ये जान लीजिए कि इससे अच्छी दवा कोई धरती पर नहीं है दोस्तों, लेकिन आपको इसके बारे में कुछ पता नहीं होगा। तो आज मैं वही कोशिश करता हूँ कि आज आपको इसकी जानकारी दी जाए। तो दोस्तों, सबसे पहले आप इसका नाम जान लीजिए, इसे गोखरू कहा जाता है दोस्तों। और इसमें एंटीबैक्टीरियल गुण बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं और ये बहुत ही बीमारियों में काम आता है। तो दोस्तों, सबसे पहले तो आप जान लीजिए ये किन किन बीमारियों में काम आता है। तो दोस्तों, मैं बता देता हूँ, ये सबसे पहले तो अगर आपको दमा की दिक्कत दिक्कत है, अगर आपको सांस फूलती है तो आप गोखरू के चूर्ण का सेवन कीजिए, आपकी सांस फूलने की दिक्कत, दमा की दिक्कत गायब हो जाएगी। अगर आपके पेट में दर्द रहता है, अगर आपको पथरी है, अगर आपके मूत्र विकार है दोस्तों, अगर आपको मधुमेह है, तो दोस्तों बहुत ही बीमारियों में काम आता है। लेकिन आज मेरा टॉपिक जो है आप का ये स्पर्म काउंट कैसे बढ़ाता है। तो दोस्तों, अगर आपको पता होगा स्पर्म वीर्य को कहते हैं दोस्तों, अगर आपके वीर्य नहीं रहेगा तो आपकी सेक्सुअल लाइफ कैसी होगी। तो आज मैं आपको इसके बारे में जानकारी देने जा रहा हूं कि अगर आपके वीर्य की कमी है, अगर आपकी सेक्सुअल टाइमिंग में कमी है, तो दोस्तों आप इसका इस्तेमाल करके अपने वीर्य को कैसे बढ़ा सकते हैं, अपने स्पर्म को कैसे बढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों, आज का मेरी टॉप, मेरा टॉपिक यही है। और गोखरू तो ऐसे बहुत सी बीमारियों के काम आता है। किसी दिन मौका मिला तो मैं आपको बताऊंगा गोखरू के अनेक फ़ायदे, लेकिन आज मैं बता रहा हूं आपको, अगर आपके वीर्य की कमी है, अगर आपके स्पर्म की कमी है, तो दोस्तों आप कैसे बढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों आपको कुछ नहीं करना है, आप इसे गोखरू को तोड़ लाइए दोस्तों। ये देख, ये मैंने तोड़ा हुआ है। तो दोस्तों आप इसको तोड़ के लाइए और इसको आप कुटवा पिसवा कर बारीक पाउडर बना लीजिए और बारीक पाउडर बनाने के बाद आपको सुबह खाली पेट एक चम्मच इसका इस्तेमाल करना है। कुछ दिन बाद आपके स्पर्म जो एकदम ख़त्म हो चुके हैं दोस्तों, आप नाला बहा दोगे, इतना हो जाएगा। आप मेरी बात पर हंसिए मत दोस्तों, आप यकीन करिए, ये बहुत ही स्पर्म बढ़ाने के लिए, वीर्य बढ़ाने के लिए बहुत ही कारगर दवा होती है दोस्तों। अगर आप किसी दुकान पर जाते हैं, किसी आयुर्वेदिक दुकान पर जाते हैं दोस्तों, तो आपको इसी का पाउडर दिया जाता है। बस हाँ ये है कि आपसे पैसे बहुत ज़्यादा लिए जाते हैं। तो दोस्तों आप अपनी दवा स्वयं बना सकते हैं, स्वयं इस्तेमाल कर सकते हैं, बस बशर्ते आपको जानकारी होना चाहिए। तो दोस्तों अगर आपको ऐसी कोई समस्या है तो आप इसका इस्तेमाल एक बार ज़रूर करिए। एक बार इस्तेमाल करके देखिए आपके स्पर्म अब जो वीर्य की कमी हो गई दोस्तों, अगर एक बूंद निकलता नहीं निकलता दोस्तों तो आप नदियाँ बहा दोगे, लेकिन बस आप इसका इस्तेमाल कीजिए और देखिए फिर। तो दोस्तों ये जानकारी आपको कैसी लगी? अगर आपको जानकारी अच्छी लगी है तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। दोस्तों आप हमें लाइक करेंगे तो हमको पता लगेगा कि हाँ हमें आप पसंद कर रहे हैं। अगर हमारी आप वीडियो देख रहे हैं तो हमें पसंद कर रहे हैं तो हमारा वीडियो बनाने का और मन करेगा। तो दोस्तों धरती पर बहुत सी जड़ी बूटियाँ हैं, बहुत से पेड़ पौधे हैं जो दवा के काम आते हैं। अगर मुझे सपोर्ट मिला, अगर आप लोगों का साथ मिला तो मैं हर जड़ी बूटी के बारे में बताऊँगा। दोस्तों मेरा चैनल desi gharelu Gyan है और मैं आपको घरेलू चीज़ों से परे नहीं रहने दूँगा, मैं आपको पूरी जानकारी दूँगा। तो दोस्तों मिलते हैं किसी नई वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। मेरी यही आशा है कि आप लोग आयुर्वेद को अपनाएं और एलोपैथ पे ज़्यादा डिपेंड ना रहें। दोस्तों अगर आपको बहुत ज़्यादा बड़ी दिक्कत है तो आप एलोपैथ में जाएं, मैं मना नहीं कर रहा हूं। अगर आपको छोटी मोटी दिक्कत है तो दोस्तों आप आयुर्वेद से ठीक कर लें। इसलिए एलोपैथ एक जगह आराम करता है तो हज़ारों जगह नुकसान करता है, आपको पता होगा। तो धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर।